तो गाइस आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं एसबीआई के करंट बैंक अकाउंट के प्रोसेस के बारे में कि कितना आपको मिनिमम बैलेंस रखना पड़ता है, क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, इन करंट अकाउंट्स के क्या वेरिएंट्स होते हैं, क्या क्या बेनिफिट्स होते हैं एसबीआई के अंदर। तो गाइस ये सारी जानकारी आपको मिलने वाली है इस वीडियो के अंदर। वीडियो को गाइस शुरू करने से पहले बताना चाहूंगा, अगर आप लोगों को करंट अकाउंट से रिलेटेड यहाँ पे अपने बिजनेस के लिए कोई भी सर्टिफिकेट की रिक्वायरमेंट रहती है तो आप हमारी वेबसाइट WWW.myonlineCA.in से यहाँ पे बहुत ही अफोर्डेबल कॉस्ट के ऊपर अवेल कर सकते हैं। अब गाइस पहले बात कर लेते हैं कि बिजनेस को आखिर करंट अकाउंट क्यों चाहिए होता है, क्यों आप अपने सेविंग अकाउंट के साथ में बिजनेस नहीं कर सकते हैं। तो देखिए सेविंग अकाउंट की कुछ यहाँ पे कुछ रेस्ट्रिक्शंस होती है। अगर आप फ्रिक्वेंटली जो है डेबिट और क्रेडिट करेंगे अपने अकाउंट्स के अंदर, कैश विड्रॉल करेंगे, कैश डिपॉजिट करेंगे, तो आपका जो बैंक है वो आपका अकाउंट फ्रीज भी कर सकता है और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट जो है आपको नोटिस भी भेज सकता है रिगार्डिंग द क्लैरिफिकेशन, क्योंकि आपका सेविंग अकाउंट जो है आपके बिजनेस के ट्रांजेक्शन के लिए यूज में हो रहा है, ये गवर्नमेंट को बिल्कुल भी पता नहीं है, ना ही आपके बैंक को पता लग पाता है। लेकिन अगर आप एक करंट अकाउंट ओपन कराते, नॉर्मली ये रहता है कि अगर आप 10 लाख से ज़्यादा के ट्रांजेक्शन वगैरह रेगुलरली बेसिस पे करते हैं पूरे साल भर के अंदर, तो डेफिनेटली आपको एक करंट अकाउंट यहाँ पे खुलवा लेना चाहिए और उसके ऊपर यहाँ पे जो है कोई भी रेस्ट्रिक्शन नहीं होती है। और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट और बैंक यहाँ पे दोनों को पता होता है कि इस अकाउंट के अंदर आप जो भी ट्रांजेक्शन कर रहे हो वो सारे के सारे आपके बिजनेस से रिलेटेड है। इस करंट अकाउंट खोलने से पहले आपके पास में कुछ डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे जरूर होने चाहिए और ये टोटली डिपेंड करता है कि आपकी किस टाइप की एंटिटी है, यानी कि प्रोप्राइटरशिप है, पार्टनरशिप है, प्राइवेट कंपनी है, या फिर एलएलपी है, या फिर एक इंडिविजुअल बेसिस पे आप करंट अकाउंट खोलना चाहते हो। तो देखिए अगर मैं इंडिविजुअल बेसिस पे बात करूं जहां पे आपका कोई भी फर्म का नाम नहीं है, आपके पर्सनल नाम पे खुलवाना चाहते हो, तो वहां पे कोई भी आपको बिजनेस सर्टिफिकेट वगैरह की ज्यादा की रिक्वायरमेंट नहीं पड़ेगी, वहां पे बिल्कुल कंप्लायंस ईजी है। लेकिन अगर मैं नॉर्मली प्रोप्राइटरशिप फर्म की बात करूं, जो जनरली यहाँ पे 90% लोग यहाँ पे इसी बेसिस पे खुलवाते हैं, तो as per the RBI guidelines आपको जो है चार डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे देने पड़ेंगे। दो डॉक्यूमेंट आपके इंडिविजुअल केवाईसी के लगेंगे, जिसमें आपका पैन कार्ड हो गया और आपका आधार कार्ड हो गया। इसके अलावा आपके बिजनेस के भी दो डॉक्यूमेंट यहाँ पे मिनिमम चाहिए होंगे। इसके अंदर आप कोई भी डॉक्यूमेंट यहाँ पे दे सकते हैं, जैसे कि आपका शॉप एक्ट लाइसेंस हो गया, अगर आपके पास में जीएसटी है तो आप अपने जीएसटी का सर्टिफिकेट दे सकते हैं। अगर आप अपने बिजनेस की आईटीआर फाइल करते हैं तो आईटीआर 4 के अंदर जहाँ पे आपका बिजनेस का नाम वगैरह प्रॉपर तरीके से मेंशन हो वो आप प्रोवाइड कर सकते हैं। इसके अलावा आप एक सीएसए सर्टिफिकेट भी बना सकते हैं अपने बिजनेस का। इसके अलावा आईसी कोड का सर्टिफिकेट हो गया। तो ऐसे यहाँ पे जो है कोई भी आपको दो डॉक्यूमेंट देने पड़ते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा इसके अंदर आपका उद्योग आधार या फिर उद्यम का जो सर्टिफिकेट होता है वो यहाँ पे काम नहीं आने वाला है। अब देखिए गाइस अगर मैं एसबीआई की बात करूं तो एसबीआई के पास में काफी सारे यहाँ पे अकाउंट वेरिएंट्स हैं जहां पे आपको मिनिमम बैलेंस यहाँ पे रखना पड़ता है, जो पांच हजार रुपए से शुरुआत हो जाती है। अब देखिए हर अकाउंट की जो है अपने अपने अलग बेनिफिट्स है, अपने अपने अलग फीचर है, लेकिन मैंने आप लोगों के लिए स्पेशली जो भी स्मॉल बिजनेस कर रहे हैं, जो प्रोप्राइटरशिप फर्म चलाना चाहते हैं या जो इंडिविजुअल अकाउंट खुलवाना चाहते हैं, उनके लिए यहाँ पे दो वेरिएंट यहाँ पे सबसे बेस्ट है। पहला जो वेरिएंट है वो सिंपली रेगुलर करंट अकाउंट का है, जहां पे सिर्फ आपको पांच हजार रुपए का बैलेंस रखना पड़ता है। अगर आप बैलेंस नहीं रखोगे तो पांच सौ रुपए के समथिंग आपके जो है पर बेसिस के ऊपर आपके चार्जेस लगने स्टार्ट हो जाएंगे।
इसके अलावा आपका एक एनुअल मेंटेनेंस चार्ज लगेगा इस अकाउंट के ऊपर, जो कि पाँच सौ पचास रुपये प्लस जीएसटी होगा और ये नॉर्मली सभी अकाउंट के ऊपर लगने वाला है, मतलब आप कोई भी करंट अकाउंट ओपन करवा लो। इसके अलावा गाइस इसके अंदर आपको एक प्राइड बिजनेस डेबिट कार्ड देखने को मिल जाता है, जिसका फर्स्ट ईयर का कोई भी चार्ज नहीं लगेगा, लेकिन जैसे एएमसी स्टार्ट होगी यानी जो एनुअल चार्जेस होता है आपका, वो साढ़े तीन सौ रुपये प्लस जीएसटी यहाँ पे लगने वाला है। इसके गाइस अगर देखिए मैं यूएसपी की बात करूँ तो आप कैश डिपॉजिट कर सकते हैं five lakh rupees per month तक। उसके बियॉन्ड अगर आप करेंगे तो point seven five पर थाउजेंड रुपीज़ आपको चार्ज भी करने पड़ेंगे और मिनिमम ये पचास रुपये से लेकर बीस हज़ार रुपये तक के चार्जेस यहाँ पे जा सकते हैं। इसके अलावा गाइस यहाँ पे अनलिमिटेड आपके कैश विड्रॉल है केवल होम ब्रांच से। अगर मैं नॉन होम ब्रांच की बात करूँ तो one lakh rupees per day की इसके ऊपर लिमिट लगी हुई है। बाकी आपको नेट बैंकिंग फ्री में देखने को मिल जाएगी, मोबाइल बैंकिंग देखने को फ्री में मिल जाएगी। वहाँ पे आप एनईएफटी करो, R T, R T G S वगैरह करो, उसके ऊपर कोई भी चार्जेस वगैरह नहीं है। लेकिन हाँ, ब्रांच के थ्रू करोगे तो वहाँ पे चार्ज लगेगा, ऑनलाइन कोई भी यहाँ पे चार्जेस वगैरह आपको नहीं देने पड़ेंगे। इसके अलावा गाइस इसके अंदर आपको एक चेकबुक मिल जाती है पर मंथ एकदम फ्री ऑफ द कॉस्ट, जिसके अंदर पचास चेक लीव्स होती है। आपको एसएमएस अलर्ट भी फ्री ऑफ द कॉस्ट देखने को मिल जाते हैं, उसके ऊपर भी यहाँ पे कोई भी चार्ज वगैरह नहीं लेता है। तो गाइस ये तो बात हो गई हमारे रेगुलर करंट अकाउंट की। इसके अलावा एक और करंट अकाउंट इनका वेरिएंट है जो कि काफी अच्छा है, जो उसको सुरभि करंट अकाउंट के नाम से जाना जाता है। इसके अंदर भी जो है मिनिमम बैलेंस आपको दस हजार रुपए का रखना पड़ेगा, वरना पांच सौ रुपए पर मंथ आपका चार्ज लगेगा। इसका यूएसपी पॉइंट ये है कि नॉर्मली लोग कहते हैं कि भाई करंट अकाउंट के ऊपर इंटरेस्ट नहीं मिलता है, तो यहाँ पे आपको ऑटो स्वीप की फैसिलिटी यहाँ पे प्रोवाइड की जाती है। अगर आपका बैलेंस एक लाख से ऊपर हुआ तो एक लाख के बियॉन्ड जो भी आपका बैलेंस होगा ऑटोमेटिकली उसकी एफडी बन जाएगी और जब भी आपको तोड़नी हो आराम से आप तोड़ सकते हो, मतलब मैनुअली भी आपको तोड़ने की जरूरत नहीं है और उसके ऊपर कोई भी पेनल्टी वगैरह चार्जेस वगैरह कुछ भी नहीं लगता है। जी हाँ, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ होती है ऑटो स्वीप की फैसिलिटी, तो ये आपको देखने को मिल जाएगी। बाकी आपको नेट बैंकिंग वगैरह एकदम फ्री ऑफ द कॉस्ट मिलेगा, एनईएफटी हो, R T, R T G S वगैरह हो। बाकी जो कैश डिपॉजिट है आप होम ब्रांच के अंदर twenty five thousand rupees per day की यहाँ पे लिमिट लगाई हुई है। बाकी जो कैश विड्रॉल है होम ब्रांच से आप अनलिमिटेड कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसके अलावा गाइस यहाँ पे आपको अगेन चेकबुक देखने को मिल जाती है, पचास चेक स्लीव्स यहाँ पे पर मंथ होती है। कैश विड्रॉल के ऊपर एक चीज आप लोगों को बताना चाहूंगा, ध्यान रखिएगा बीस लाख की लिमिट होती है, उसके बियॉन्ड करोगे तो टीडीएस यहाँ पे जरूर कटेगा, लेकिन उस टीडीएस को आप रिफंड भी क्लेम बैक कर सकते हो जब भी आप अपनी इनकम टैक्स रिटर्न वगैरह फाइल करो उस टाइम पे। अब गाइस बात करते हैं भाई अकाउंट ओपनिंग प्रोसेस क्या है। तो देखिए यहाँ पे दो तरीकों से आप अप्लाई कर सकते हो, या तो एसबीआई की साइट के ऊपर ही आपको Offline Form मिल जाएगा, वो फॉर्म आपको पूरा फिलअप करना है, आपको एक एआरएन नंबर जनरेट होकर मिल जाएगा, उसके बाद में उसकी कॉपी निकालनी, प्रिंट आउट निकालना है और अपने सारे डॉक्यूमेंट के साथ में जो भी आपने ब्रांच सेलेक्ट कर रखी होगी वहां पे जाके आपको सबमिशन कराना है। जी हाँ, तो ऑनलाइन यहाँ पे से वीडियो केवाईसी ये चीजें आपको फैसिलिटी नहीं मिलेगी यहाँ पे करंट अकाउंट के अंदर, तो इसको भूल जाइए आप, यहाँ पे आपको एक बार ब्रांच तो जाना ही पड़ेगा। इसके अलावा दूसरा ऑप्शन सिंपल सा ये है, इनका Offline Form आता है, वो आप डाउनलोड कर सकते हो, उसके अंदर आप फिलअप कर सकते हो और नियर बाई ब्रांच के अंदर जाकर आप सिंपली तरीके से सबमिट कर सकते हो। देखिए अगर आपको Offline Form फिलअप करना है तो बड़ा ही आसान है, आपको सिंपली एसबीआई की वेबसाइट के ऊपर जाना है, यहाँ पे आपको ऊपर मिल जाएगा apply for the saving and the current account. तो करंट अकाउंट में आप देख सकते हैं करंट अकाउंट का आपको ऑप्शन दिख जाएगा, तो इसके ऊपर आपको सिंपली क्लिक करना है।
अब यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टार्ट न्यू एप्लीकेशन है, रिज्यूम एप्लीकेशन है, डाउनलोड एप्लीकेशन है। तो यहाँ पे सिंपली आपको स्टार्ट न्यू एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करना है और आपको एक एक करके यहाँ पे डिटेल्स वगैरह जो है आपको सिंपली तरीके से फिलअप करनी है। डिटेल्स के अंदर गाइस यहाँ पे मैं बात करूँ तो आपको नेम ऑफ द एंटिटी वगैरह डालना पड़ता है, यानी कि आपका फर्म का नाम क्या है एज पर द पैन या आपका जो भी जीएसटी सर्टिफिकेट है। अगर इंडिविजुअल बेसिस पे खुलवाना चाहते हो अपने पर्सनल नाम पे तो वो भी आप डाल सकते हो। बाकी बेसिक डिटेल हो गई, मोबाइल नंबर हो गया, ईमेल आईडी हो गई, आपका लीगल एंटिटी क्या है, प्रोप्राइटरशिप है, पार्टनरशिप है, वो आपको सिंपली तरीके से सेलेक्ट करना है। आपके प्रेफर्ड ब्रांच लोकेशंस वगैरह हो गई और एक ओटीपी डाल के सिंपली आपको वेरीफाई कराना है। उसके बाद में गाइस यहाँ पे नेक्स्ट स्क्रीन पे आपको अकाउंट वेरिएंट ऑप्शन चूज करने के बोलेगा, तो मैंने आपको दो ऑलरेडी बता दिए, या तो रेगुलर अकाउंट के साथ में जा, जा, जा सकते हो जहां पे सिर्फ पांच हजार रुपये आपको बैलेंस रखना पड़ेगा, या फिर सुरभि वाले करंट अकाउंट के साथ में जा सकते हो जहां पे आपको दस हजार रुपये का बैलेंस रखना पड़ेगा। तो दोनों में से आप कोई सा भी वेरिएंट अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे चूज आउट कर सकते हो। इसके अलावा गाइस नीचे आपको मोड ऑफ द ऑपरेशन दिखाई देगा, तो आप सिंगल या ज्वाइंट कोई भी यहाँ पे चूज कर सकते हो। ज्वाइंट नॉर्मली जो है पार्टनरशिप फर्म में किया जाता है, तो ये अगर आप प्रोप्राइटर हो इंडिविजुअल हो तो हमेशा यहाँ पे आपको सिंगल रखना है। इसके अलावा यहाँ पे आपको कुछ एड ऑन सर्विस ऑफर करता है एसबीआई, जैसे कि मान लीजिए अगर आपको पीओएस मशीन वगैरह चाहिए, क्यूआर कोड वगैरह चाहिए, तो जो भी आपको चीजें चाहिए आप उसके ऊपर चेक बॉक्स कर सकते हो। नॉर्मली आप क्यूआर कोड ले सकते हो, जो कि काफी आजकल जो है सारे के सारे जो मर्चेंट्स होते हैं, जो स्मॉल बिजनेस होते हैं, अपनी शॉप के ऊपर लगा के रखते हैं। उसके बाद में गाइस नेक्स्ट स्क्रीन पे पूछेगा कि आप ऑलरेडी एक एग्जिस्टिंग जो है एसबीआई कस्टमर हो या नहीं है, तो आपको यस और नो के अंदर जवाब देना है। और आपको अगर आपके पास में जीएसटी नंबर वगैरह है जो कि ऑप्शनल रहता है बेसिकली, तो अगर आपके पास में है तो आपको वो सिंपली तरीके से यहाँ पे प्रोवाइड करना है। फिर गाइस आपको अपने बिजनेस के कुछ ना बेसिक डिटेल लानी पड़ेगी, जैसे name of the entity already हम लोग डाल चुके होंगे। यहाँ पे ब्रांच कोड भी बाय डिफॉल्ट आपको मिल जाएगा, जो भी आपने ब्रांच यहाँ पे सेलेक्ट की होगी। आपको सिंपली यहाँ पे नेचर ऑफ द बिजनेस डालना है, इंडस्ट्री कोड डालना है, तो यहाँ पे आपको वेरियस ड्रॉप डाउन देखने को मिल जाएंगे। तो नॉर्मली अगर आपका अदर इंडस्ट्री रिलेटेड है तो वो आप यहाँ पे चूज आउट कर सकते हो। आपका एनुअल टर्नओवर अगर रिसेंटली बिजनेस स्टार्ट किया है तो ऑब्वियसली बात है जीरो होगा। प्लेस ऑफ द इनकॉर्पोरेशन हो गया, जहां से आप बिजनेस शुरू कर रहे हो, डेट ऑफ द इनकॉर्पोरेशन जब बिजनेस को शुरू कर रहे हो या फिर स्टार्ट कर रहे हो, कंट्री इंडिया हो गया। तो इस तरह से बेसिक चीजें आपको यहाँ पे डालनी है। उसके बाद में गाइस यहाँ पे आपको आइडेंटिफिकेशन टाइप पूछेगा, तो जिसके अंदर आपको टेन हो गया, यूएस जीआईएन, मतलब बहुत सारे कंपनी आइडेंटिफिकेशन नंबर, बहुत सारी चीजें दिखाने वाला है। आप सिंपली अदर ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके अगर आपके पास में जीएसटी नंबर वगैरह है तो वो आप पुट कर सकते हो, कोई कंपनी का सर्टिफिकेट वगैरह है तो वो आप उसका रजिस्ट्रेशन नंबर वगैरह पुट कर सकते हो। तो जो मैंने आपको स्टार्टिंग के अंदर चेकलिस्ट बताई थी उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको सिंपली तरीके से डॉक्यूमेंट वगैरह जो यहाँ पे ड्रॉप डाउन के अंदर चूज आउट करने हैं। ये सारी चीज डालने के बाद में सिंपली आपका एक एआरएन नंबर यहाँ पे जनरेट हो जाएगा और आपने जो एप्लीकेशन यहाँ पे फिलअप की होगी वो सिंपली तरीके से एज ए पीडीएफ यहाँ पे डाउनलोड हो जाती है और उसको लेकर के आपको ब्रांच के अंदर सबमिट करना पड़ता है। इसके अलावा गाइस अगर मैं ऑफलाइन यहाँ पे फॉर्म की बात करूँ तो अगर प्रोप्राइटरशिप का फॉर्म है बेसिकली तो उसका अलग से यहाँ पे फॉर्म दिया हुआ है, अगर let suppose private limited company वगैरह है तो उसका अलग से यहाँ पे फॉर्म दिया हुआ है। तो ये दोनों फॉर्म की लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा।
यहाँ पे भी आपको बेसिक सी डिटेल्स डालनी है। पहले आपकी फर्म की डिटेल्स हो गई, कौन प्रोप्राइटर है वो हो गया। प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी में मैंने ऑलरेडी बता दिया, इंडिविजुअल केवाईसी में आपका पैन आधार लगेगा। बाकी जो फर्म का रहेगा वो शॉप एक्ट लाइसेंस हो सकता है, जीएसटी का सर्टिफिकेट हो सकता है, या फिर आपका बेसिकली सीए का सर्टिफिकेट हो सकता है, आपका आईटीआर हो सकता है। तो जो भी चीज़ें उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको चीज़ें इंसर्ट करनी है। आपकी कॉन्टैक्ट डिटेल्स हो गई, प्रूफ ऑफ एड्रेस वगैरह हो गया, आपका बिजनेस का एड्रेस वगैरह क्या है, उसका पिन कोड वगैरह क्या है, मतलब बेसिक सी डिटेल्स यहाँ पे आपको फिलअप करनी है। इसके अलावा गाइस आपका नेचर ऑफ द बिजनेस क्या रहेगा, कौन सी इंडस्ट्री से आप यहाँ पे जो है सेलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो आपको ये वाला जीरो जीरो ट्रिपल नाइन वाला कोड चूज करना है जो कि एनी अदर से यहाँ पे रिलेटेड करता है। बाकी आप मैन्युफैक्चरर हो, रिटेलर हो, सर्विस प्रोवाइडर हो, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद में गाइस यहाँ पे आपको अपना अकाउंट वेरिएंट वगैरह सेलेक्ट करना है। आपको कौन सी सर्विस चाहिए जो एड ऑन हम लोगों ने बात की थी, आपको पीओएस मशीन चाहिए या फिर यूपीआई क्यूआर वगैरह आप ले सकते हो। मोड ऑफ ऑपरेशन अगेन आपका सिंगल हो गया, मतलब जो आपकी ना ऑनलाइन एप्लीकेशन है वही डिट्टो आपका ऑफलाइन पूरा का पूरा फॉर्म होता है। तो चाहे या तो आप ऑनलाइन फिलअप कर लो या फिर ये जो Offline Form है उसको आप फिलअप करके अपने बैंक के अंदर यहाँ पे पूरे जो है बिजनेस के डॉक्यूमेंट के साथ में आप सबमिट वगैरह करा सकते हो। तो देखिए गाइस यहाँ पे ये सरकारी बैंक है तो ऑब्वियसली बात है प्रोसेस जो है थोड़ा सा यहाँ पे कॉम्प्लिकेटेड है फॉर्म वगैरह फिलअप वगैरह करने का। बाकी अगर आप लोग चाहते हो कि कोई डिजिटल केवाईसी के थ्रू या वीडियो केवाईसी के थ्रू अगर आप करंट अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो उसकी लिंक भी मैं आप लोगों को स्पेशली जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा, जो कि राइट नाउ भी राइट नाउ जो है एक्सिस बैंक यहाँ पे जो है प्रोवाइड कर रहा है, आईसीआईसीआई बैंक वगैरह प्रोवाइड कर रहा है। अगर आप लोग उसके ऊपर डिटेल वीडियो बोलोगे तो वो भी यहाँ पे मैं आप लोगों को क्रिएट करके दे दूंगा। So guys hope you like this video, please subscribe channel. अगर आप लोगों के यहाँ पे कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.